हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टू क्रैक मंत्रा प्रेजेंट बाइट्स ट्यूट आज हम बात करने जा रहे हैं दुनिया के सबसे बड़े जंगल एमाजॉन के बारे में अगर हम सबसे बड़ी नदी की बात करें तो हमारे दिमाग में सिर्फ दो नदियां आती हैं एक है नील यानी नाइल और दूसरा है एमाजॉन वैसे तो नील नदी की लंबाई सबसे जादा है लेकिन अगर सबसे जादा पानी वाली नदी की बात करें तो एमाजॉन नदी नील नदी को भी पीछे चोड़ देती है क्योंकि नील नदी की चोड़ाई काफी कम है इसकी लंबाई 6840 किलो मीटर है धर्ती के मीठे पानी का पाँचवा हिस्सा एमेजॉन नदी से ही समुद्र में मिलता है और यह नदी एक बहुत बड़े रेन फॉरेस्ट से होकर गुजरती है जिसे एमेजॉन कहते हैं एमेजॉन का मतलब है स्त्रियों की दौड एमेजॉन का जंगल दुनिया का सबसे बड़ा रेन फॉरेस्ट वर्शावन है दुनिया का 20% आक्सीजन यहीं से आता है इसलिए इसे पृत्वी का फेफड़ा भी कहते हैं यानि लंग्स आफ अर्थ भी कहते हैं दक्षणी अमेरिका से ब्राजील तक फैले इस जंगल के बारे में कहा जाता है कि अगर यह कोई देश होता तो दुनिया का नौवा सबसे बड़ा देश होता एमेजॉन जंगल कितना बड़ा है इसका अंताजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि यह दक्षणी अमेरिका से लेकर ब्राजील तक फैला हुआ है इसका सबसे ज़्यादा हिस्सा 58.4% ब्राजील की सिमाओं के भीतर है पेरू में 12.8% बोलिविया में 7.7% कोलंबिया में 7.1% वेनेजुएला में 6.1% के साथ गुयाना में 3.1% सूरी नाम में 2.5% प्रेंच गुयाना में 1.4% एक्वाडोर में 1% है इसके वर्षा वन 2.1 मिलियन वर्ग मील तक फैले पड़े हैं यहाँ इतने बड़े और लंबे पेड़ हैं कि यहाँ पर सूरी की रोशनी तक सही से नहीं पहुंचती यहाँ पेड़ पौधों की ऐसी प्रजातियां पाई जाती हैं जिनसे HIV, Cancer जैसी घातक विमारियों का भी पूर्ण रूप से इलाज किया जा सकता है और जीव जन्तु ऐसे जो किसी चमतकार से कम नहीं जिनें देखकर आप विश्वास नहीं कर पाएंगे कि ऐसे भी जीव हैं दुनिया में यहाँ कुछ जीव आपको इंट्रेस्टिंग अवश्य लगेंगे लेकिन कुछ तो इतने खतरनाक हैं कि जान भी बचाना मुश्किल है एमेजान के जंगलों में 16,000 से जादा पेड़ पौधों की प्रजातियां हैं करीब 49,000 करोड पेड़ एमेजान के जंगलों में मौझूद हैं यहाँ 25,000,000 से जादा कीड़ों की भी विभिन प्रजातियां पाई जाती हैं कई रहस्य मई और खतरनाक जानवर भी इस जंगल में रहते हैं जो पल भर में भी किसी को मौत की नीथ सुला सकते हैं तो चलिए देखते हैं यहां के कुछ विशेश कीड़ों के बारे में सबसे पहला है बुलिट एंट चीटियों को तो आपने बहुत ही देखा होगा लेकिन क्या ऐसी चीटि के काटने से इनसान की मौत हो जाती है यह देखने में छोटी होती है लेकिन इसका डंक जहर से कम खतरनाक नहीं होता इसका काटना किसी को गोडी लगने जैसा लगता है शायद इसी लिए ही इसे बुलिट एंट कहा जाता है फिर है जीसिस लिज़र्ट क्या आपने सोचा है कि कोई भी जीव पानी पर चल सकता है जी हाँ हम सच कह रहे हैं एमेजान के जंगल में पाई जाने वाली जीसिस लिज़र्ट पानी में चल सकती है हाला कि यह दूरी जादा हो तो यह छिपकली तैरने में भी सक्षम है लेकिन अधिक्तम स्पीड प्रति घंटे 8 किलो मीटर यानी 5 मील तक की होती है इलेक्टरिक इल दक्षिन अमेरिका में एमेजान और ओरिनो को नदी में रहने वाली इलेक्टरिकल इल को मीठे पानी का सबसे जानलेवा जीव कहा जाता है लगभग 2 मीटर लंबी या मचली 860 वोल्ट तक का करिंट पैदा कर सकती है उसके बाद है टेरन टुला अगर मैं कहूं कि क्या आपने 13 इंच की मकडी देखी है तो आपको मजाक लगेगा लेकिन ये सच है एमेजन के जंगलों में 13 इंच की स्पाइडर देखी गई है कहा जाता है कि यहाँ पर और भी विशैली और अलग प्रकार की मकडियां हैं जो आने वाले समय में देखी जा सकती है फिर है थिंबल फ्रॉग थिंबल फ्रॉग एमेजन में पाई जाने वाली मेधक के विशिष्ट प्रजाती है इसका पता तूरू वाटर फॉल गुयाना में चला यह रंग बिरंगे और आकार में छोटे से मेधक देखने में बहुत प्यारे लगते हैं लेकिन उनके अंदर दस लोगों को मारने तक का जहर होता है यह मेधक एमेजन में आम तोर पर दिखाई दे जाते हैं इनके बारे में जानने वाले हमेशा इनसे दूरी बना कर ही रखते हैं फिर है स्कारलेट मकाव यहां तक की जंगल में मकावस को मानो आवाजों की नकल करने के लिए जाना जाता है मकावस, Amazon में पक्षियों की 1000 से अधिक प्रजातियां पाई जाती हैं जो इसे पक्षि प्रेमी का स्वर्ग मानती है पिराना फिश Amazon के ही जंगलों में ही यह मांसाहरी मचली बहुत ही खतरनाख होती है लगवक तीन हजार प्रजातियों की मशलियां अमेजान नदी में निवास करती हैं इन में मांस खाने वाली पिराना मशली भी मौजूद है हाल ही में वेज पिराना का भी पता चला है वैंपायर बैट्स यहां पिचास चमगादर भी पाये जाते हैं जो जानवरों का खुन पिया करते हैं चमगादर काफी बीमारियों और वाइरस का कारण होते हैं जैसे कोरोना लेकिन यह साधारन चमगादर से भी कई ज़्यादा जाननेवा बीमारियों को फैला सकते हैं उसके बाद आता है जो काफी फेमस है जिस पर मूवी भी बनी है एनाकॉंडा आपने फिल्मों में एनाकॉंडा साप का नाम अवश्य सुना होगा विश्यू का सबसे खतरनाक और सबसे अनोखा बड़ा साप एनाकॉंडा भी यहीं पाये जाता है यह आसानी से भेंड बकरियों को निगल जाता है खूनी जेगवार पैंथर उंका तेंदुआ की एक प्रजाती है जो केवल एमेजॉन वर्शावन में ही पाये जाते हैं यह भारती महादवीब के आम तेंदुआं से जादा तेज और शक्तिशाली होता है शेर और बाग के बाद यह तीसरा सबसे शातिर शिकारी है यह शिकार इतनी तेजी से जपटता है कि शिकारी को जब तक कुछ समझ में आए उसका काम तमाम हो चुका होता है इसके मुख्य शिकार हिरन, जंगली भैसे और बंदर है फिर है चिरोनियस चैलेंजर चिरोनियस चैलेंजर किसी क्रिकेट टीम का नाम नहीं है बलकि 2010 में मिला बेहत खतरनाक साफ है क्या आपने किसी आसमान में रहना पसंद करने वाले साफ के बारे में सुना है अगर नहीं तो यह कुछ ऐसा ही है यह गुयाना ब्राजील बॉर्डर पर पाया जाता है यह 1500 मीटर की उचाई पर मिला यह पेड़ की पतली डालियों पर चड़ पाने में भी सक्षम है इल्यूजिव लिजर्ट Amazon वर्शावन में 2012 में गिर्गिट की एक प्रजा थी इल्यूजिव लिजर्ट का पता चला इसे वैग्यानिकों ने सेरकोस औरा हाइपनोडीज नाम दिया सिर की ओर यह गहरे काले रंग का और पूँच भूरे रंग की होती है यह देखने में अन्य गिर्गिटों से बहुत अलग है उसके बाद है टॉंकस टॉंकस नामक पक्षी दिखने में तोते जैसा है पर आकार में उससे बड़ा है इस रंग बिरंगे पक्षी की चोँच 6 इंचे तक लंबी होती है इन में परिवार की भावना बहुत होती है यह हमेशा जोडी में पाई जाती है फिर है एमार्डिलो एमार्डिलो एक स्तंधारी जानवर है जिसकी 20 से जादा प्रजातियां दुनिया भर में पाई जाती है इसकी अधिक्तम लंबाई 150 सिंटी मीटर तक होती है इसके शरीर की उपरी भाग पर विशेश संडचना बनी है जो इसे इनके दुश्मनों से बचाने में मदद करती है इसके बच्चे पैदा होने पर बेहत कोमल होते हैं पर कुछ ही सबताह में इनका शरीर कड़ा हो जाता है इसकी कुछ प्रजाती सूवर के आकार तक होती है यह जमीन के अंदर गड़ा बना कर रहता है यह चीटी, दीमक और कीड़ों को ज़ादा चाव से खाता है हारपी इगल, दिखने में बहुत हद तक उल्लू जैसा होता है, यह अन्य गिद्ध से ज़ादा ताकतवर और बड़ा होता है यह मध्यम आकार के जानवरों का शिकार आसानी से कर सकता है मंदर इसका फेवरिट शिकार है, इसके सिर के चारों और छोटे छोटे पंकों का गोला होता है जो इसे अपनी अन्य प्रजातियों से अलग करता है यहां भी वातावरन अलग होता है इसलिए कहीं कहीं जहरीले मच्छर पाये जाते हैं और कहीं कहीं तो बिलकुल भी मच्छर नहीं पाये जाते हैं यहां 500 जनजातियां निवास करती हैं लेकिन 50 से ज़ादा प्रजातियां घने जंगलों में होने के कारण अभी तक देखी नहीं गई हैं तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही इसी के साथ इस वीडियो को समाप्त करते हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेर कीजिए और जाने से पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बारा हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबाना मिलेंगे अगले वीडियो में किसी और इंट्रेस्टिंग टॉपिक के साथ धन्यवाद